Hi everyone, आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे अबाउट complete metric space, जिसे cauchy metric space भी कहते हैं। ठीक है, तो इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में हमने बात की थी अबाउट cauchy sequence. ठीक है, सो आई आई होप आपको जो है cauchy sequence समझ में आ गई हो। तो complete metric space किससे कहा जाता है? ठीक है, बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है कि जिस metric space में उसकी जितनी भी जो cauchy sequence हैं वो कन्वर्जेंट हो, तो हम कहते हैं कि वो जो metric space है वो कंप्लीट है। यानी कि कंप्लीट होने के लिए क्या प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट है कि उसके अंदर सारी cauchy sequence convergent होनी चाहिए। ठीक है, फिर से एक बात कहूँगी मैं कि कन्वर्जेंट का मतलब जिस पॉइंट को वो कन्वर्ज कर रही है वो जो पॉइंट है उसी स्पेस के अंदर होना चाहिए, तब हम कहते हैं कि उस स्पेस के अंदर वो सीक्वेंस कन्वर्जेंट है। ठीक है, So a metric space xt is said to be complete if every Cauchy sequence of points in X converges to a point in X. यानी कि X के अंदर जिन पॉइंट से cauchy sequence बनी है वो कन्वर्ज करेगी ऐसे पॉइंट पर जो कि उसी सेट के अंदर है, तब हम कहते हैं कि वो जो metric space है वो complete metric space है। ठीक है, तो हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे सिंपल जो सबसे पहले दिमाग में आता है वो है रियल लाइन। क्या रियल लाइन एक complete metric space है? ठीक है, यानी कि आर डी की बात करूंगी मैं, ठीक है, जहां पे D is usual metric space. जो रियल लाइन का स्पेस है वो कंप्लीट है या नहीं है उसके लिए आपको एक क्राइटेरिया पता होना चाहिए। ठीक है, वो क्या कहते हैं कि Cauchy's convergence criterion on R. ठीक है, तो ये क्या कहता है कि जिसके बारे में मैंने पहले भी डिस्कस किया था कि मान लीजिए एक्स एन जो है कोई सीक्वेंस है, कैसी सीक्वेंस है? Cauchy sequence है। So X n is Cauchy sequence in R. Okay, so it is Cauchy sequence if and only if X n is convergent. ठीक है, तो आर के अंदर क्या होता है कि अगर आप कोई cauchy sequence लो तो वो कन्वर्जेंट होती है, या फिर आप कोई कन्वर्जेंट सीक्वेंस लो तो वो cauchy भी होती है। ठीक है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो आर के अंदर अगर आप कोई भी cauchy sequence लेते हो तो वो कन्वर्ज करेगी ही। ठीक है, और ये बहुत सिंपल सी बात है कि अगर आप कोई cauchy sequence लो, ठीक है, एक और चीज़ कि every Cauchy sequence of R has a limit.
अगर आप आर के अंदर कोई cauchy sequence लो तो वो किसी पॉइंट को कन्वर्ज करेगी, वो जो पॉइंट होगा वो एक रियल नंबर ही होगा। ऐसी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि अगर आप कोई मान लीजिए वन अपॉन एन वाला सीक्वेंस लेते हो, ये कॉची भी है और कन्वर्जेंट भी है, तो एन वन अपॉन एन किसको कन्वर्ज कर रहा है, जीरो को कर रहा है, ठीक है। सो वन अपॉन एन मैंने कहाँ से लिया, रियल से लिया, और ये जो है रियल को ही कन्वर्ज कर रहा है। ऐसा नहीं हो सकता है कि मैंने वन अपॉन एन रियल से लिया और वो कॉम्प्लेक्स को कन्वर्ज करे, ठीक है। पॉसिबिलिटीज़ क्या है कि सीक्वेंस जो है वो जीरो को कन्वर्ज करे, नेचुरल को करे, रैशनल को करे, इरेशनल को करे, यही हो सकते हैं पॉसिबिलिटीज़, वो सारे आर के अंदर आते हैं, ठीक है। तो आर के अंदर हर cauchy sequence convergent होती है, इसीलिए आर जो है एक complete metric space है, ठीक है। So R D is complete metric space. लेकिन अगर मैं क्यू की बात करूं, इससे पहले वाले वीडियो में हमने क्यू का भी एग्जाम्पल दिया था, ठीक है। सो क्यू के अंदर क्यू क्या है, क्यू डी एक metric space है, ठीक है। और इसके अंदर मैं अगर एक सीक्वेंस लेती हूँ जो कि कॉची है, so x n plus one is equal to x n upon two plus one upon x to the power n. तो जब हमने इसका आंसर देखा तो वो किस इस तरह से आता है, वन जहाँ पे आप एक्स वन जो है वन लेके चल रहे हो, then one point five, then one point four one six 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 and one point four one four two and so on. तो आपने देखा कि ये सारे तो रैशनल्स हैं, ठीक है, लेकिन ये कन्वर्ज कर रहा है इरेशनल को, ठीक है। तो ये जो क्यू डी है इसके अंदर हमें एक ऐसी cauchy sequence मिल गई जो कि कन्वर्जेंट नहीं है उस क्यू डी में, ठीक है। तो हम कहते हैं क्यू डी जो है एक इनकम्प्लीट metric space है, ठीक है। अब बात करते हैं कॉम्प्लेक्स की। अब जो कॉम्प्लेक्स की बात होगी वो हम बात करेंगे on the basis of real, ठीक है। तो मान लीजिए जेड एन क्या है, एक cauchy sequence है कॉम्प्लेक्स के अंदर, ठीक है। अब मुझे ये शो करना है कि ये जो जेड एन है ये एक आ, ऐसे पॉइंट को कन्वर्ज करती है जो वो पॉइंट है वो उसी कॉम्प्लेक्स के सेट में आता है, ठीक है। सो देखिए जेड एन जो है, जेड एन का रूप कैसा होगा, it is a n plus iota b n, ठीक है। अब जहाँ पे ए एन और बी एन क्या है, ये है रियल नंबर, ठीक है। सो अगर जेड एन एक cauchy sequence है तो ऑब्वियसली ये जो ए एन और बी एन है ये भी एक तरह के क्या है, cauchy sequence है, लेकिन किसमें, इन आर, ठीक है। So Z n is Cauchy sequence in C and a n and b n are Cauchy sequence in R, ठीक है। Because Z N तभी एक cauchy sequence बना पाएगा जब ये जेड ए एन और बी एन बनाएंगे, ठीक है। सो अब हम बात करेंगे कि क्या ये कन्वर्जेंट है या नहीं है, ठीक है। सो देखिए पहले हम बात करते हैं कि जेड एन के अंदर डी क्या होता है। D is equal to what, mod of Z one minus Z two.
ठीक है, z one minus z two का मॉड यानी क्या कि आप जेड वन में से जेड टू को माइनस कीजिए, फिर जो भी रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट आएगा उसका स्क्वायर, मतलब उसका मॉड्यूलस लेना है। ठीक है, तो एक चीज़ देखिए, अब देखिए जो ए एन और बी एन है, क्योंकि ये cauchy sequence है आर में, ठीक है, और आर क्या है, R is complete metric space. तो अगर ये cauchy sequence है तो ये कन्वर्जेंट भी होगी, यानी कि ये जो ए एन cauchy sequence है आर के अंदर, वो किसी ए पॉइंट पर कन्वर्ज करेगा जहाँ पे ए जो है वो आर में बिलोंग करता है। ठीक है, उसी तरह से बी एन भी एक cauchy sequence है, क्योंकि आर कंप्लीट है इसलिए बी एन भी जो है किसी बी को कन्वर्ज करता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि क्या ये जेड एन, क्या ये जेड एन किसी जेड को कन्वर्ज करता है या फिर नहीं करता है। ठीक है, तो by definition Z N Z को कन्वर्ज कब करेगा, ये तब करेगा जब distance between, distance between Z N comma Z is less than epsilon for all n greater than equal to n naught. कहने का ये मतलब है कि जेड एन जो है वो जेड को अप्रोच करेगा। ठीक है, अब कॉम्प्लेक्स के अंदर distance between Z N and Z is what, this is mod of Z N minus Z. ठीक है, सो देखिए जेड एन जो है कॉम्प्लेक्स नंबर है तो वो A N plus iota B N के रूप का है। ठीक है, और वो जो जेड है वो किस रूप का है, this is, सो यहाँ पे जेड क्या है, ए प्लस आइटा बी। ठीक है, which is equal to A N minus A plus iota B N minus B. ठीक है, और यहाँ पे ए एन जो है ए को कन्वर्ज कर रहा है और बी एन जो है वो बी को कन्वर्ज कर रहा है। ठीक है, तो अब मेरा एक क्वेश्चन है, क्या mod of a n minus a plus iota b n minus b is this less than और equal to mod of a n minus a plus mod of b n minus b. ठीक है, ऐसे कैसे पॉसिबल है, ये तो एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो इस कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉड का क्या मतलब होगा, this is square root of a n minus a का square plus b n minus b का स्क्वायर। तो ऑब्वियसली पहले आप इनका स्क्वायर ले रहे हो, फिर इनका स्क्वायर रूट ले रहे हो, ठीक है ना, स्क्वायर रूट लेने से ये रिड्यूस हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है कि ए भी रियल है और ए एन माइनस ए भी रियल है और बी एन माइनस बी भी रियल है, तो ये एज it is रहेंगे। तो ये जो पार्ट है ये हमेशा इससे बड़ा या फिर उसके बराबर होगा। ठीक है, सो ये बराबर कब हो सकता है, जब इसका इमेजिनरी पार्ट क्या हो, जीरो हो। उस केस में तो square root of a n minus a का स्क्वायर जो है वो ए एन माइनस ए के बराबर ही आएगा।
ठीक है, इसीलिए this thing is less than और equal to a n minus a plus b n minus b. अब यहाँ पे गौर कीजिए, अगर मैं एन टेंड्स टू इन्फिनिटी करूँ, ठीक है ना, क्योंकि मुझे लिमिट निकालनी है, तो क्योंकि a n tends to a और b n tends to b, क्योंकि रियल के अंदर सीक्वेंस है, तो जैसे एन को इन्फिनिटी की तरफ टेंड करोगे तो ए एन ए की तरफ और बी एन बी की तरफ टेंड करेगा, यानी कि ये चीज़ जो है जीरो की तरफ टेंड करेगी और ये वाली चीज़ जीरो की तरफ। तो जेड एन माइनस जेड का जो मॉड है वो जीरो की तरफ टेंड करेगा। ठीक है, अब जेड एन माइनस जेड का मॉड जीरो की तरफ तब टेंड करेगा जब this is possible only if when Z n tends to Z. ठीक है, यानी क्या कि जो जेड एन है वो कन्वर्जेंट है किसकी तरफ, जेड की तरफ। ठीक है, और जेड एन था क्या, जेड एन एक cauchy sequence थी सी के अंदर। इसका मतलब ये है जो कॉम्प्लेक्स है विथ metric space डी, ये भी क्या है, एक complete metric space है। ठीक है, अच्छा एक और एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत सिंपल सा है, that is discrete metric space is complete metric space. ठीक है, ओके, तो क्योंकि इसकी जो सीक्वेंस होती है उसका टाइप कैसा है ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। पिछले वाले वीडियो में हमने बात की थी कि जो डिस्क्रीट metric space के अंदर जो सीक्वेंस होगी वो किस टाइप की होगी। मान लीजिए स्टार्टिंग में है अपना a one, a two, a three and so on, लेकिन एक ऐसा नेचुरल नंबर एन नॉट के बाद अगर वो cauchy sequence है, ओके, not only sequence, अगर वो cauchy sequence है तो ऑब्वियसली एक नेचुरल नंबर के बाद जो एलिमेंट होंगे उनके बीच का डिस्टेंस जीरो होगा। ठीक है, यानी कि ए ए ए मतलब एक कांस्टेंट सीक्वेंस आएगी। ठीक है ना, यहाँ पे हो सकता है वन हो या फिर जीरो हो, क्योंकि डिस्क्रीट metric space के अंदर या तो distance between two element, okay, यानी कि distance between x and y is one when x is not equal to y, and distance between x and y is zero when x is equal to y. ये चीज़ हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, तो एन नॉट के बाद इन पे जो है कॉची की सीक्वेंस की जो कंडीशन है वो तभी लगेगी जब इनके बीच का डिस्टेंस बहुत छोटा हो। अब बहुत छोटा यानी कि डिस्क्रीट के अंदर जीरो, यानी कि इसके आगे जो है ये कांस्टेंट सीक्वेंस आने वाली है। ऑब्वियसली ये जो ए है, ये जो सीक्वेंस है ये किसको कन्वर्ज करेगी, this is convergent. ठीक है, ये ए को कन्वर्ज कर रही है क्योंकि इसके बाद के सारे टर्म्स ए आ रहे हैं, और ए कहाँ का एलिमेंट है, इसी डिस्क्रीट metric space का, क्योंकि सारे जो है डिस्क्रीट metric space के एलिमेंट है, और ये जो हमने ए लिया है वो भी डिस्क्रीट metric space के अंदर का ही एलिमेंट लिया है। ठीक है, and A belong to X, therefore जो डिस्क्रीट metric space है वो भी एक complete metric space है, क्योंकि उसके अंदर जो cauchy sequence का जो रूप है वो ऐसा ही होगा।
ठीक है, और ये कन्वर्जेंट है, जिस एलिमेंट को कन्वर्ज कर रहा है वो उसी डिस्क्रीट metric space का एक एलिमेंट है। ठीक है, तो इस केस में Cauchy sequence is convergent, therefore discrete metric space is also complete metric space. ठीक है, और फिर से हमने जो पिछले वाले वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया था, जैसे कि one upon N in zero one के अंदर कॉची तो है लेकिन कन्वर्जेंट नहीं है। ठीक है, इसके लिए ये कंप्लीट नहीं है। उसी तरह से one minus one upon N in minus one two one, इसके अंदर जो है आ, ये वन को कन्वर्ज करता है लेकिन वन जो है इसके यूनिवर्सल सेट में नहीं है, इसलिए ये भी complete metric space नहीं है। ओके, सो आज का वीडियो लेक्चर हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। I hope आपको जो है complete metric space समझ में आया हो। इसके आगे हम कंटिन्यू करेंगे सब सीक्वेंस, ठीक है, उसके ऊपर कुछ थ्योरम भी देखेंगे।